अस्सलाम वालेकुम dear students, Mech 246 machine shop theory. इसमें हमने लास्ट टाइम Lathe machine और उसकी कंस्ट्रक्शन पढ़ी थी। हमारा आज का टॉपिक है types of lathe machines. Types of lathe machines में फर्स्ट वन हमारे पास है Bench lathe। जैसा कि यहाँ पर आप Bench lathe का स्केच देख सकते हैं। Bench lathe एक ऐसी लेथ है जिसको किसी भी कैबिनेट टेबल पर आसानी से फिट किया जा सकता है, फिटेड ऑन कैबिनेट। इस Lathe machine की बाकायदा बेड या फाउंडेशन नहीं होती, इसलिए इसके अपर पोर्शंस होते हैं और इस सारी कंस्ट्रक्शन को, इस सारी बॉडी को किसी भी कैबिनेट पर फिट किया जा सकता है। Bench lathe छोटे कामों के लिए इस्तेमाल की जाती है और Bench lathe के ऊपर स्क्रू कटिंग और थ्रेड कटिंग के लिए जो गियर्स अवेलेबल होते हैं उनका साइज़ होता है 20 teeth to 120 teeth with the increment of 5। Increment of 5 का मतलब ये है कि इसके ऊपर जो गियर्स अवेलेबल हैं वो पाँच पाँच के फ़र्क के साथ अवेलेबल होंगे। 20 टीथ का गियर यूज़ किया जा सकता है ड्राइवर या ड्रिवन शाफ्ट के ऊपर स्क्रू कटिंग के लिए, यानी लीड स्क्रू को इसकी स्पिंडल की स्पीड के साथ एक दूसरे के साथ एंगेज और डिसएंगेज करने के लिए जब यहाँ पर गियर ट्रेन बनाई जाएगी तो उस गियर ट्रेन के लिए ये वाले गियर्स इसके साथ अवेलेबल होते हैं। 20 with the five increment of 5, 25, 30, 35, ये 120 टीथ तक जो है वो गियर्स अवेलेबल होते हैं। डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हमारे पास टाइप है Standard engine lathe। ये हमने पहले भी पढ़ी, इसके पार्ट्स भी हमने पढ़े कि जो Standard engine lathe है ये मोस्टली यूज़ होने वाली मशीन है जिसको आम तौर पर जो है वो वर्कशॉप्स के अंदर प्रोडक्शन के लिए, पार्ट्स को बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। पावरफुल मशीन है। इसकी जो बेड लेंथ या साइज़ होता है, यानी कि मशीन का जो साइज़ है, मशीन जो है वो 5 फीट से 20 फीट तक के साइज़ में अवेलेबल होती है। जी स्टूडेंट, इसके पार्ट्स जो है वो हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि ये जो Standard engine lathe है इसके मेजर पार्ट्स हैं, लेग्स, इसकी फाउंडेशन या बॉडी होती है, बॉडी के ऊपर head stock, carriage, tail stock, saddle, apron, cross slide etcetera. ये जो तमाम पार्ट्स हैं, ये जो स्केच है, ये हमारे पास Standard engine lathe है और इसके तमाम पार्ट्स को हम तफसील के साथ इससे पहले लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं। डियर स्टूडेंट्स, तीसरी बड़ी जो टाइप है Lathe machine की हमारे पास वो है यहाँ पर Tool Room lathe।
Tool room lathe जो है ये एक्यूरेट टाइप ऑफ वर्क के लिए इस्तेमाल की जाती है, यानी एक्यूरेसी का काम जहाँ पर हो वहाँ पर इसको इस्तेमाल किया जाता है। एक्यूरेट टाइप ऑफ वर्क के लिए इसको तरजीह दी जाती है। Used for tools, gauges, jigs and fixtures. तो ये मुख्तलिफ़ टूल्स, उनके एंगल्स, उनकी शेप को बनाने के लिए इस्तेमाल की जाती है। इसलिए यहाँ पर ऐसी एसेसरी या ऐसी अटैचमेंट की ज़रूरत होती है जिसकी मदद से टूल को आसानी से किसी भी एंगल पर फिट किया जा सकता हो, लगाया जा सकता हो। जैसे कि यहाँ पर आप शेप में देख सकते हैं कि ये जो Lathe मशीन जो है वो दिखाई गई है, ये हमारे पास है tool room lathe. Okay dear students, next one हमारे पास मशीन है Speed lathe. जैसे कि इसके नाम से ज़ाहिर हो रहा है कि ये ऐसी Lathe Machines हैं, ये Lathe ऐसी मशीन्स हैं जिनकी मदद से हमें ज़्यादा स्पीड हासिल होती है। जहाँ पे हमारी रिक्वायरमेंट ये हो कि हमें ज़्यादा स्पीड चाहिए हो, वहाँ पर Speed lathe को यूज़ किया जाता है। ये यूज़ की जाती हैं used for wood working, finishing, polishing, centering and metal spinning. Wood working lathe speed lathe में आती है, finishing lathe, polishing lathe, centering lathe and metal spinning lathe. ये ऐसी Lathe हैं जहाँ पर Lathe मशीन की ज़्यादा स्पीड जो है वो हासिल की जाती है। तो ये आप स्केच देख सकते हैं यहाँ पे कि ये जो स्केच है ये Speed lathe के लिए दिखाया गया आपको कि ये ऐसी Lathe है जहाँ पर ज़्यादा स्पीड हासिल होती है। डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हमारे पास Lathe है, Lathe की बड़ी टाइप में आती है Relieving lathe. यहाँ पे डियर स्टूडेंट्स फोर के बाद हमारे पास नेक्स्ट जो टाइप्स हैं फाइव, सिक्स, सेवन, एट, ये जो टाइप्स हैं ये स्पेशल पर्पस Lathe हैं। ऐसी Lathe जिनको किसी ख़ास मकसद के लिए, किसी ख़ास काम के लिए, किसी ख़ास प्रोडक्शन के लिए बनाया गया होता है और उसी काम के लिए उसको इस्तेमाल किया जा रहा होता है। Relieving lathe, जैसे कि इसके नाम से ज़ाहिर हो रहा है कि ये रिलीविंग एंगल बनाने के लिए इस्तेमाल की जाती है। रिलीविंग अटैचमेंट बाकायदा तौर पर टूल हेड की पोजीशन पर नस्ब होती है जिसकी मदद से रिलीविंग एंगल्स बनाए जाते हैं। रिलीविंग एंगल्स बनाने के अमल को बेकिंग ऑफ भी कहा जाता है। तो मुख्तलिफ़ टूल्स जैसा कि milling cutters, reamers, taps etcetera, इन कटर्स या टूल्स के फ्लूइड्स का रिलीविंग एंगल बनाने के लिए Relieving lathe को इस्तेमाल किया जाएगा। यहाँ पर इस मशीन की कंस्ट्रक्शन बाकी मशीन्स की तरह ही है, लेकिन इसकी टूल हेड की जो पोजीशन है उसके लिहाज से इसके जॉब को क्लेम करने के लिए जो एसेसरीज, अटैचमेंट्स और इसका टूल हेड होगा उसको मुख्तलिफ ज़ाविया पर लगाया जा सकता है ताकि आसानी से रिलीविंग एंगल्स बनाए जा सकते हैं। ये स्केच में आप देख सकते हैं Relieving lathe की अटैचमेंट्स और उसके हेड को।
डियर स्टूडेंट्स, उसके बाद हमारे पास हैं turret and capstan lathe. Turret and capstan lathe both are production lathe, यानी कि ये दोनों जो हैं ये प्रोडक्शन Lathe हैं जिनको प्रोडक्शन वर्क के लिए इस्तेमाल किया जाता है। डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पे आप डायग्राम देख सकते हैं, Turret and Capstan lathe है हमारे पास। ये जो स्केच है ये Turret Lathe के लिए दिखाया गया है और ये जो स्केच है, ये जो ब्लॉक डायग्राम है, ये Capstan Lathe की डायग्राम है। Turret या Capstan Lathe के अंदर ये चूँकि प्रोडक्शन Lathe हैं, कम टाइम में ज़्यादा प्रोडक्शन करनी होती है इन्होंने, इसलिए यहाँ पर इनके ऊपर टूल Turret head के अंदर टूल पोस्ट के भी यहाँ पर हम वर्ड यूज़ कर रहे हैं Turret head. Turret head के अंदर आठ या सोलह टूल्स जो हैं वो आसानी से क्लैंप किए जा सकते हैं। Turret head Turret Lathe और Capstan Lathe के ऊपर जब मूव करता है तो उसकी पोजीशन जो है, यानी कि वो कहाँ पर लगा हुआ होता है, उसकी पोजीशन दोनों मशीन्स के लिहाज से मुख्तलिफ है कि Turret head Turret Lathe के अंदर क्रॉस स्लाइड या कैरेज के ऊपर मूव करता है, जबकि Capstan Lathe के अंदर Turret head जो है वो ऑक्सिलरी स्लाइड, एक अजाफी स्लाइड लगी हुई होती है जिसके ऊपर वो मूव कर रहा होता है। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो डायग्राम है ये Turret Lathe की है कि इसमें जो Turret head या Turret saddle है वो कैरेज के ऊपर ही मूव कर रहे होते हैं, जबकि इसके मुकाबले में जब हम Capstan Lathe की बात करेंगे तो Capstan Lathe के ऊपर हेक्सागोनल टाइप Turret head जो है उसकी और क्रॉस स्लाइड के दरमियान एक अजाफी स्लाइड लगी हुई होती है जिस स्लाइड को ऑक्सिलरी स्लाइड कहा जाता है। डियर स्टूडेंट्स, Turret Lathe जो है ये हमेशा लार्ज पार्ट्स के लिए, बड़े पार्ट्स की प्रोडक्शन के लिए इस्तेमाल की जाती है, जबकि Capstan Lathe जो है ये स्मॉल पार्ट्स के लिए, छोटे पुर्ज़ों को बनाने के लिए इस्तेमाल की जाएगी। डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हमारे पास Lathe machine है gap bed lathe. Gap bed lathe ऐसी Lathe machine है कि इसकी कंस्ट्रक्शन तो सिंपल है, सिंपल है, सादा सिंपल है, यानी कि जैसे हमारे पास Standard engine lathe है वैसी ही शेप में, वैसी कंस्ट्रक्शन में होती है, लेकिन इसमें एक अजाफी फैसिलिटी ये होती है कि इसका जो बेड है वो दो हिस्सों में बना हुआ होता है, हेड स्टॉक से ऊपर की पोजीशन या हेड स्टॉक की पोजीशन के लिहाज से। जैसे डायग्राम में आप देखेंगे कि इसका ये वाला जो पोर्शन है और ये वाला जो पोर्शन है इसको दो अलग पार्ट्स में बनाया गया है कि ज़रूरत के वक्त अगर इस पार्ट को इस पार्ट से लिफ्ट करना हो तो इसको आसानी से लिफ्ट करके ऊपर उठाया जा सकता है।
अगर इसके हेड स्टॉक को ऊपर उठाया जाए तो इससे इजाफी तौर पर यह फैसिलिटी होती है कि इसके पोर्शन को ऊपर उठाने से स्विंग ऑफ जॉब जो है वो बढ़ जाएगी। Swing of job can be increased by lifting the upper portion of machine. तो हमने पहले भी पढ़ा कि मशीन का जब साइज़ की बात की जाती है, लेट से जैसे यहाँ पर आपके पास जॉब लगा हुआ है तो जॉब के सेंटर से लेके बेड के यहाँ तक गाइड वेज तक का ये जो डिस्टेंस है ये रेडियस ऑफ जॉब कहलाएगा हमारे पास या स्विंग ऑफ मशीन कहलाएगा। तो ये स्विंग ऑफ मशीन जो है वो जैसे ही हम जब इसको ऊपर की तरफ उठाएंगे तो स्विंग ऑफ मशीन जो है वो बढ़ जाएगी, यानी कि हम जो है ज़्यादा बड़े साइज़ के जॉब को भी इसके ऊपर क्लेम कर सकते हैं। उसके बाद हमारे पास लास्ट वन मशीन है CNC lathe, computerise numerical lathe machine. इसकी आसान तरीन अगर डिफिनेशन की जाए तो इसकी डिफिनेशन ये होगी, machine is controlled with computer, कि ऐसी कोई भी मशीन जिसको कंप्यूटर की मदद से कंट्रोल किया जाए उसको हम CNC मशीन का नाम देंगे। इसमें मशीन की पोर्शन उसी तरह से होता है, लेकिन उसको मैनुअली कंट्रोल्ड करने की बजाय एक कंट्रोल्ड इंटरफेस की मदद से कंप्यूटर के साथ अटैच कर दिया जाता है और कंप्यूटर प्रोग्रामिंग के ज़रिए उसकी मूवमेंट को कंट्रोल किया जाता है। जैसा कि यहाँ पे इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि ये एक मशीन है और यहाँ पर इसके साथ कंप्यूटर अटैच है, तो इस कंप्यूटर पैनल की मदद से इस मशीन को आसानी से ऑपरेट किया जा सकता है। तो डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक था टाइप्स ऑफ Lathe मशीन। इसमें हमने Lathe मशीन की मेजर टाइप्स को देखा, bench lathe, standard engine lathe, tool room lathe, speed lathe. Speed lathe के अंदर वुड वर्किंग लेथ्स होती हैं, finishing lathe, polishing, centering and metal spinning lathe. Similarly relieving lathe, turret and capstan major production lathes हैं। उसके बाद हमने गैप bed lathe को देखा और CNC lathe.